दोस्तों, Microsoft Office कितना ज़्यादा ज़रूरी है इसके बारे में तो आप जानते ही होंगे। जिस तरह से मोबाइल फ़ोन के अंदर व्हाट्सएप सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाला एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, उसी तरह से ms office आपका यानी Microsoft Office पीसी में या लैपटॉप में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला एप्लीकेशन। अगर हम इसे अमेज़ॉन पर देखते हैं तो ये हमें ऑफिशियल वेबसाइट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा सस्ता पड़ता है और अगर हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के इसका प्राइस चेक करते हैं तो ये लगभग 9000 के ऊपर का हमारा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आता है। अगर आप इस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को फ्री ऑफ कॉस्ट इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, इतना तो आप जानते ही होंगे कि किसी भी चीज़ को अगर हम फ्री में इस्तेमाल करते हैं तो उसमें कुछ लिमिटेशंस होती हैं, लेकिन इस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में थोड़ी बहुत लिमिटेशंस हैं, मगर इसके अंदर आप 18 प्लस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का यूज़ कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल ओरिजिनल। तो आइए देखते हैं कि आप किस तरीके से इस एप्लीकेशन को फ्री ऑफ कॉस्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट। दोस्तों, अगर हम अमेज़ॉन पर इसका प्राइस चेक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ms office का 2019 वर्जन ये हमें पड़ रहा है तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का। और इसके अलावा अगर हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो यहाँ पर अगर हम इसे परचेज़ करते हैं तो ये हमें पड़ रहा है नौ हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये का। और इसके अलावा अगर हम office 365 की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Microsoft Office फैमिली पैक जो है हमारा, वो हमें पड़ रहा है छः हज़ार एक सौ निन्यानवे पर ईयर का। और इसके अलावा अगर हम Microsoft Office पर्सनल के लिए यहाँ पर परचेज़ करते हैं तो ये हमें पड़ेगा चार हज़ार आठ सौ निन्यानवे पर ईयर का। और अगर हम इसके मंथली पैकेज की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर हम office 365 फैमिली वाला पैक इस्तेमाल करते हैं तो ये हमें छः सौ उन्नीस रुपये पर मंथ के हिसाब से पड़ रहा है। और इसके अलावा अगर हम यहाँ पर पर्सनल की बात करें तो ये हमें चार सौ नवासी रुपये पर मंथ के हिसाब से पड़ रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमें यहाँ पर नौ हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये में M S office home and student के लिए प्रोवाइड किया जा रहा है, ये हमारा लाइफ टाइम तक के लिए रहेगा। और यहाँ पर अगर हम बात करें office 365 की तो इसका पैकेज है या तो हमें मंथली लेना पड़ेगा और या तो फिर हमें ईयरली इसको परचेज करना पड़ेगा। दोस्तों, Microsoft Office 365 और Microsoft Office दोनों में आखिर क्या डिफरेंस होता है ये मैं आपको एक बार पहले क्लियर कर देना चाहूँगा। दोस्तों, अगर आप Microsoft Office का 365 वर्जन का इस्तेमाल करते हैं जिसकी पेमेंट आप मंथली या फिर ईयरली देते हैं, तो उसमें आपको जो भी लेटेस्ट फीचर माइक्रोसॉफ्ट अपडेट करता है उसका इस्तेमाल आप उसमें कर पाएंगे। लेकिन अगर आप वन टाइम पेमेंट दे करके Microsoft Office का पूरा पैकेज परचेज कर लेते हैं तो उस सिचुएशन में Microsoft Office अगर कोई भी अपडेशन करता है या कोई भी एप्लीकेशन अपने ms office के अंदर अपडेट करता है तो उसका इस्तेमाल आप नहीं कर पाएंगे। तो दोनों में ही सिर्फ ये डिफरेंस है कि अगर आप Microsoft Office का 365 वर्जन इस्तेमाल करते हैं तो जो भी लेटेस्ट फीचर होते हैं वो आप इस्तेमाल आसानी से कर पाएंगे।
दोस्तों, अगर आप यहाँ पर ms office का ये पैकेज परचेज कर लेते हैं तो ये एप्लीकेशन आपको लाइफ टाइम तक के लिए इस्तेमाल करने के लिए मिल जाता है। वहीं अगर हम बात करें office 365 की, अगर आप इसे यहाँ पर ईयरली या फिर मंथली पैकेज में इसे लेते हैं तो बेसिकली इसमें अगर Microsoft Office कुछ नया एप्लीकेशन ऐड करता है या फिर कुछ नए फीचर को यहाँ पर अपडेट करता है तो उसका इस्तेमाल आप यहाँ पर कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर अगर आपने एक बार में वन टाइम पेमेंट दे करके इस एप्लीकेशन को हमेशा के लिए परचेज कर लिया है तो इसमें जो भी फीचर आपको अभी प्रेजेंट में मिलेंगे वही आपको लाइफ टाइम तक इस्तेमाल करना पड़ेगा। अगर आप इसे अपडेट करना चाहेंगे तो ये अपडेट नहीं होगा, इसके लिए आपको दोबारा से अपडेटेड सॉफ्टवेयर परचेज करना पड़ेगा। वहीं अगर आप office 365 की बात करें तो यहाँ पर पर डे के हिसाब से जो भी अपडेशन होती है वो यहाँ पर आपके माइक्रोसॉफ्ट 365 के अंदर ऑटोमेटिक आपको अपडेट मिल जाएगा, यानी उस नए फीचर का इस्तेमाल आप अपने 365 में आसानी से कर पाएंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से M S Word, Excel, PowerPoint के अलावा 18 एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी Microsoft Office की ऑफिशियल वेबसाइट से बिल्कुल फ्री में। तो चलिए आइए जानते हैं कि आप इसे किस तरह से इस्तेमाल कर पाएंगे। दोस्तों, इसके लिए आपको जाना है office dot com U R L पर, और यहाँ पर आने के बाद आप देखेंगे आपको साइन इन का एक ऑप्शन दिखाई देगा। इसके नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिखाई देगा फ्री और प्रीमियम माइक्रोसॉफ्ट 365 हैज यू कवर्ड। ये सभी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आप फ्री में इस्तेमाल कर पाएंगे। तो इसके लिए यहाँ पर हमें सबसे पहले साइन इन करना पड़ेगा। तो साइन इन करने के लिए जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपसे Microsoft Office की एक आईडी आपसे मांगी जा रही है। तो या तो अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट आईडी बनी हुई है तो आप यहाँ पर इसे डाल करके साइन इन कर सकते हैं। अगर आपके पास Microsoft Office का कोई भी अकाउंट नहीं है तो यहाँ से आपको अकाउंट क्रिएट करना होगा और उसके बाद आप यहाँ पर इसमें लॉगिन हो जाएंगे। तो हमारे पास ऑलरेडी हमने इसमें एक आईडी बना रखी है, उससे इसमें लॉगिन हो जाते हैं। तो दोस्तों, लॉगिन होने के बाद आप देख सकते हैं हमारे पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस हमें दिखाई देगा और यहाँ नीचे की तरफ हमने जो भी अपनी फाइल्स बना रखी है वो सारी फाइल्स यहाँ पर हमारे सामने रिप्रेजेंट हो रही हैं। इसके बाद आपको जाना है यहाँ पर ऐप्स पर। जैसे ही आप ऐप्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको सभी एप्लीकेशंस यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं जिसका इस्तेमाल आप फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे कर पाएंगे। जैसे अगर हम बात करें यहाँ पर एम एस Word की, एम एस Excel की, PowerPoint की, वन ड्राइव की, आउटलुक की, टर्म्स की और क्लिपचैम्प की। तो दोस्तों, क्लिपचैम्प बेसिकली एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसके अंदर आप वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, इसका भी इस्तेमाल आप फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे कर पाएंगे। यहाँ नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे कैलेंडर आपको मिलेगा, एडिटर आपको मिलेगा, फॉर्म्स आपको मिलेगा। जिस तरीके से गूगल फॉर्म होता है बिल्कुल उसी तरीके से ये फॉर्म भी आपका वर्क करता है। यहाँ नीचे जाएंगे तो आप देख सकते हैं आपको लिस्ट मिलेगा, लूप मिलेगा, माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में। वन नोट मिल जाएगा आपको, पीपल मिल जाएगा, पावर ऑटोमेट मिल जाएगा, स्काइप भी आपको मिल जाएगा, स्वे के साथ साथ आपको टू डू के नाम से भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिंग एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर भी आपको दिखाई दे रहा है और फैमिली सेफ्टी के साथ साथ अमेजन प्राइवेसी और रिवार्ड जैसे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो दोस्तों कुछ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर मैं आपको यहाँ पर इस्तेमाल करके दिखा देता हूँ। जैसे सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला एप्लीकेशन है हमारा Microsoft Word. हम इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ब्लैंक डॉक्यूमेंट दिखाई देगा। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो एम एस Word होगा वो यहाँ आपके सामने ओपन हो जाएगा। और बिल्कुल आप देख सकते हैं यहाँ पर जो भी ऑप्शंस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं वो बिल्कुल लेटेस्ट हैं और नए वर्जन में आपको यहाँ पर जो भी चीज़ें मिलती हैं वो सभी इस्तेमाल करने के लिए आपको मिल जाएंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं डार्क मोड भी आपको यहाँ पर मिल रहा है। आप चाहें तो इसे डार्क मोड पे भी कन्वर्ट कर सकते हैं और आसानी से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा ms office ने जो भी नए लेटेस्ट ऑप्शंस को यहाँ पर ऐड किया है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एडिन्स पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर चैट जीपीटी का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इस एडिन को भी आप इसके अंदर ऐड करके इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर एम एस Excel की, तो यहाँ से चाहें तो आप एम एस Excel पर डायरेक्टली क्लिक करके Excel को ओपन कर सकते हैं। यहाँ से ब्लैंक वर्कबुक पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका एम एस Excel यहाँ आपके सामने ओपन हो जाएगा। और इस एम एस Excel के अंदर जो भी आपके लेटेस्ट फॉर्मुलेज होंगे उन सभी फॉर्मुलेज का आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर कोई भी वैल्यू इनपुट की और उसके बाद अगर आप कोई भी फॉर्मूला या कोई भी फंक्शन यहाँ पर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप यहाँ से उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर सम की शॉर्टकट की का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं इसने उसे सम करके रिप्रेजेंट कर दिया। तो ये बहुत ही स्मूथली वर्क करता है, आपको ऐसा बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा कि आप एक एप्लीकेशन के अलावा वेब ब्राउज़र पर काम कर रहे हैं। ये बहुत ही स्मूथली वर्क करेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर PowerPoint की, तो PowerPoint पर क्लिक करके यहाँ पर ब्लैंक प्रेजेंटेशन पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने PowerPoint का भी यहाँ पर इंटरफेस ओपन हो जाएगा और इसका भी प्रीव्यू आपको बिल्कुल उसी तरीके से नजर आएगा जैसा एप्लीकेशन में आप इसका इस्तेमाल करते हैं, और ये भी बहुत ही स्मूथली वर्क करेगा। इसके अलावा हम वापस से ms office पर चले जाते हैं। यहाँ से हम ऐप्स में आने के बाद क्लिप चैम्प का भी आपको इस्तेमाल करके मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। क्लिप चैम्प पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं उसका इंटरफेस कुछ आपको इस तरीके से दिखाई देगा। यहाँ पर आपको टेम्पलेट्स भी दिखाई देंगे और यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप जो वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं वो किस प्लेटफॉर्म के लिए करना चाहते हैं, यूट्यूब के लिए करना चाहते हैं, इंस्टाग्राम के लिए करना चाहते हैं, गेमिंग के लिए करना चाहते हैं, एक्सेट्रा किसी और चीज़ के लिए करना चाहते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पर हम यूट्यूब को सेलेक्ट कर सकते हैं या नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर हमने ऑलरेडी एक वीडियो को एडिट कर रखा है। इस पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं वीडियो एडिटर हमारा यहाँ से हमारे सामने रिप्रेजेंट हो जाएगा और इस यहाँ पर आप इसकी एडिटिंग कर सकते हैं, बिल्कुल स्मूथली वर्क करेगा और यहाँ से चाहें तो आप इसे डायरेक्टली एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से Microsoft Office के ये सभी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।